हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप लोगों का हमारी यूट्यूब चैनल vaimpaix में। और आज हम 26 जनवरी के Current Affairs क्वेश्चंस करने वाले हैं। और आज ही हमारे देश का रिपब्लिक डे भी है और हम लोग बहत्तरवां रिपब्लिक डे सेलिब्रेट कर रहे हैं। और ये याद भी होना चाहिए कौन से नंबर का है, बहत्तरवां। और हम लोग the Hindu, AIR, PIB, Indian Express से अपने सारे Current Affairs क्वेश्चंस को कलेक्ट करते हैं। इसका मतलब है ये फर्स्ट इंफॉर्मेशन सोर्सेज जो हैं वहाँ से हम लोग कलेक्ट कर रहे हैं और इनसे क्वेश्चंस ज़रूर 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 आते हैं। किसी भी एग्जाम्स की आप बात कर लीजिए, चाहे यूपीएससी हो, चाहे एसएससी हो, चाहे किसी भी एकेडमिक एग्ज़ाम का एंट्रेंस हो, तो ये Current Affairs आते ही आते हैं। चलिए तो हम आप लोग आज की क्लास शुरू करते हैं। और फ्रेंड्स, हम लोग टेस्ट, हम लोग Current Affairs सीरीज चला रहे हैं, तो आप लोग हमारी क्लास को डेली फॉलो कीजिए ताकि पूरे ईयर के Current Affairs पर आप लोग अपनी नज़र बना कर रखें और डेली अपडेट रहें इन चीज़ों से। ठीक है, पहला क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। तो पहला कथन है, प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार की स्थापना देश के मेधावी बच्चों, व्यक्तियों और संस्थाओं को सम्मानित करने के लिए की गई थी। दूसरा कथन है, ये पुरस्कार दो श्रेणियों के अंतर्गत प्रदान किया जाता है। नंबर एक, बाल शक्ति पुरस्कार और नंबर दो, बाल विकलांग वीरता पुरस्कार। आप लोगों को मैं आज टेन सेकेंड्स का टाइम भी दूंगी, आप लोग उन टेन सेकेंड्स में अपने अपने आंसर को सेलेक्ट करो और मैं जब आंसर दिखाऊंगी तो चेक करना आंसर सही था या गलत था। ठीक, तो करेक्ट आंसर है आंसर ऑप्शन ए सही है। ठीक, उसके साथ ही हम लोग देख लेते हैं कि ये चर्चा में क्यों है, हमने क्यों इस इस क्वेश्चन को सेलेक्ट किया है। क्योंकि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने कल वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से राष्ट्रीय बाल पुरस्कार विजेताओं से बातचीत करी थी और इस साल विभिन्न श्रेणियों से बत्तीस आवेदकों को बाल पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया है। इसको याद रखने वाल रखना है कि कितने विजेताओं को चुना गया है, थर्टी टू।
और महिला एवं बाल विकास मंत्रालय के तहत इसकी घोषणा होती है और असाधारण योग्यताओं, उत्कृष्ट उपलब्धियों वाले बच्चों को ये पुरस्कार दिया जाता है। और इसकी शुरुआत कब हुई है? उन्नीस सौ छियानवे में। ओके, और इस पुरस्कार का नाम राष्ट्रीय बाल पुरस्कार है। और क्यों दिया जाता है इन बच्चों को ये पुरस्कार? क्योंकि ये नवाचार यानी नए नए खोज के लिए या शैक्षिक उपलब्धियों या खेल, कला, संस्कृति या सामाजिक सेवा या समाज में बहादुरी का परिचय देने वाले बच्चों को ये पुरस्कार दिया जाता है। और इस पुरस्कार की दो श्रेणियां हैं। नंबर एक बाल शक्ति पुरस्कार और नंबर दो बाल कल्याण पुरस्कार। और दूसरा क्वेश्चन है, भारत में राष्ट्रीय मतदाता दिवस निम्नलिखित में से किस तारीख को मनाया जाता है? तो ऑप्शन ए है 26 जनवरी, ऑप्शन बी 24 जनवरी, ऑप्शन सी 25 जनवरी और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो आप लोगों के पास टाइम है, आप लोग अपने अपने आंसर सेलेक्ट करें। थोड़ी सी टेक्निकल प्रॉब्लम आ गई है, देख लेते हैं।
चलिए आप लोगों को अच्छा खासा टाइम मिल गया था इस क्वेश्चन के लिए। इसका आंसर है ऑप्शन सी, 25 जनवरी। और ये चर्चा में क्यों है? क्योंकि हाल ही में यानी 25 जनवरी को हमारे राष्ट्रपति श्री रामनाथ कोविंद जी ने भारतीय निर्वाचन आयोग द्वारा आयोजित ग्यारहवें राष्ट्रीय मतदाता दिवस समारोह को वर्चुअल रूप से संबोधित किया। और भारत निर्वाचन आयोग की स्थापना कब हुई थी? 25 जनवरी 1950 को। और 2011 वर्ष 2011 से हमारे देश में हर साल राष्ट्रीय मतदाता दिवस मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? 25 जनवरी को। और इसका मुख्य उद्देश्य क्या है? नए मतदाताओं को प्रोत्साहित करना, सुविधा देना, मतदाता सूची में अधिक से अधिक नामांकन करना। और देश के मतदाताओं को समर्पित इस दिवस का उपयोग मतदाताओं के बीच में जागरूकता फैलाना है और चुनावी प्रक्रिया में भागीदारी को बढ़ावा देना है। क्वेश्चन नंबर तीन है कि खबरों में रहे राष्ट्रीय बालिका दिवस के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। नंबर एक, पूरे भारत में 24 जनवरी को राष्ट्रीय बालिका दिवस मनाया गया। नंबर दो, इसका लक्ष्य बालिकाओं के अधिकारों के बारे में जागरूकता फैलाने और बालिकाओं की शिक्षा, उनके स्वास्थ्य और पोषण के महत्व को लेकर जागरूकता फैलाना है। ऑप्शन तीन, सॉरी कथन तीन, यह दिवस महिला कल्याण विभाग की पहल है। तो आप लोगों के पास ऑप्शंस हैं और टाइम आप लोगों को थोड़ा सा कम मिलेगा इसमें। चलिए, तो करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी, यानी कथन एक और दो दोनों सही हैं। कथन एक क्या था कि पूरे भारत में 24 जनवरी को राष्ट्रीय बालिका दिवस मनाया गया, और दूसरा, इसका लक्ष्य बालिकाओं के अधिकारों के बारे में जागरूकता फैलाना और बालिकाओं की शिक्षा, उनके स्वास्थ्य और पोषण के महत्व को लेकर जागरूकता फैलाना है। और इस साल राष्ट्रीय बालिका दिवस का थीम क्या था? Empowering girls for a brighter tomorrow. क्या है इसका theme? Empowering girls for brighter tomorrow. और हर साल हम लोग 24 जनवरी को राष्ट्रीय बालिका दिवस मनाते हैं।
इसकी शुरुआत 2008 में हुई थी। और क्यों इस 2008 में 24 जनवरी को हम लोगों ने राष्ट्रीय बालिका दिवस के रूप में मनाना शुरू किया? क्योंकि 24 जनवरी के दिन ही 1966 में इंदिरा गांधी देश की पहली प्रधानमंत्री बनी थी। देश की पहली प्रधानमंत्री कौन है? महिला प्रधानमंत्री कौन है? इंदिरा गांधी जी 24 जनवरी 1966 को बनी थी। और इसी वजह से बालिका दिवस को हम लोग 24 जनवरी से जनवरी को मनाते हैं। जैसे कि आप लोगों को पता है, जो इंदिरा गांधी जी थी उन्होंने अपने जितने भी निर्णय लिए वो एकदम इंडिपेंडेंट होकर लिए, जिसकी वजह से उनको लौह स्त्री भी कहते हैं, आयरन लेडी कहते हैं। और बालिका दिवस मनाने का मुख्य उद्देश्य क्या है? वो लोगों में जागरूकता पैदा करना और लड़के लड़की के बीच में जो भेदभाव है हमारे समाज में उसको ख़त्म करना है। और स्त्री पुरुष यानी लड़के लड़की के बीच में समानता के भाव को बढ़ाना भी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में खबरों में जलवायु अनुकूलन शिखर सम्मेलन 2021 में निम्नलिखित में से क्या शामिल है? ये एआईआर से हमने कलेक्ट किया है। ऑप्शन ए, जलवायु अनुकूलन शिखर सम्मेलन का आयोजन संयुक्त राष्ट्र और भारत की सरकार ने साझा रूप से किया है। ऑप्शन बी, इस शिखर बैठक का लक्ष्य व्यापक अनुकूलन प्रयासों के लिए समर्थन में तेजी लाना है। ऑप्शन सी, जलवायु अनुकूलन शिखर सम्मेलन 2021 को भारत की तरफ से राष्ट्रपति द्वारा संबोधित किया गया। या ऑप्शन डी, उपरोक्त सभी। तो आप लोगों का करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी, इस शिखर सम्मेलन का लक्ष्य व्यापक अनुकूलन प्रयासों के लिए समर्थन में तेजी लाना है। ओके, संयुक्त राष्ट्र महासचिव गुटेरेस उन्होंने 25 जनवरी को जलवायु अनुकूलन शिखर सम्मेलन में भाग लिया था। और हम लोग आगे देखते हैं कि जलवायु अनुकूलन शिखर सम्मेलन के जो बैठक है वो संयुक्त रूप से संयुक्त राष्ट्र और नीदरलैंड की सरकार ने किया था, साझा रूप से किया है। और इसका लक्ष्य जो है व्यापक अनुकूलन प्रयासों के लिए समर्थन में तेजी लाना है। और भारत की तरफ से प्रधानमंत्री ने जलवायु अनुकूलन शिखर सम्मेलन को संबोधित किया इस वर्ष।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में खबरों में रहे सीमित देयता भागीदारी में निम्नलिखित में से क्या शामिल नहीं है? इंडियन एक्सप्रेस का न्यूज़ है। तो ऑप्शन ए, समय पर फाइलिंग से संबंधित कई अपराधों जो धोखाधड़ी से संबंधित हैं उसको गैर आपराधिक बनाने की सिफारिश करना। ऑप्शन बी, एलएलपी अधिनियम के किसी भी प्रावधान के उल्लंघन के एवज में कंपनियों के रजिस्ट्रार को दंडित करने का अधिकार देना। ऑप्शन सी, एक सीमित देयता भागीदारी सीमित देयता भागीदारी अधिनियम 2010 के अंतर्गत निर्मित तथा संस्थापित निगमित इकाई है। और ऑप्शन डी, उपरोक्त सभी। आप लोगों के पास टाइम है, आप लोग अपने अपने आंसर सेलेक्ट कर लीजिए और कमेंट बॉक्स में बताइए कि कौन सा आंसर सही है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी, कंपनियों के रजिस्ट्रार को एलएलपी अधिनियम के प्रावधानों के किसी भी उल्लंघन के लिए दंड देने का अधिकार होगा, यानी उसे दंड देने का अधिकार दिया जा रहा है। और एक सीमित देयता साझेदारी साझेदारी समिति देयता साझेदारी अधिनियम 2008 के अंतर्गत निर्मित तथा स्थापित एक निगमित निकाय है। कैसी निकाय है ये? निर्मित है और स्थापित की गई है और इसके सहभागी से कानूनी रूप से पृथक उद्यम है। ठीक है, ये एक पृथक उद्यम भी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में खबरों में देखे गए उपेंद्र नाथ ब्रह्मा के संदर्भ में क्या गलत है? क्या गलत है इस पे फोकस दीजिएगा, फिर आंसर देना अपना। ऑप्शन ए, उपेंद्र नाथ ब्रह्मा एक भारतीय बोडो सामाजिक कार्यकर्ता थे। Option B, Upendra Nath Brahma all Bodo student union के पूर्व अध्यक्ष थे। ऑप्शन सी, उपेंद्र नाथ ब्रह्मा असम के ग्यारहवें मुख्यमंत्री थे। या ऑप्शन डी, उपरोक्त सभी। अपना अपना आंसर सेलेक्ट कर लीजिए और कमेंट बॉक्स में बताइए, इसी से आपकी रिवीजन होगी, आप लोगों को भी इसमें पार्टिसिपेट करना पड़ेगा।
तो आंसर सी सही है, उपेंद्र नाथ ब्रह्मा असम के ग्यारहवें मुख्यमंत्री थे। कौन से नंबर के थे? ग्यारहवें मुख्यमंत्री। क्यों चर्चा में है ये, ये भी देख लेते हैं। केंद्रीय गृह मंत्री ने 24 जनवरी को ये कहा था कि असम सरकार बोडो क्षेत्र में तीन डिग्री कॉलेजों की स्थापना कर रही है और इसका नाम जो है वो ब्रह्मा यानी उपेंद्र नाथ ब्रह्मा के नाम से रखा जाएगा। ओके, इस संस्था का जो नाम है वो उपेंद्र नाथ ब्रह्मा के नाम से रखा जा रहा है। उपेंद्र नाथ ब्रह्मा कौन थे ये हमने जान लिया कि वो ग्यारहवें मुख्यमंत्री थे असम के और उनका जन्म जो है 31 मार्च 1956 को हुआ और उनकी मृत्यु 1 मई 1990 को हुआ। और वो एक भारतीय बोडो सामाजिक कार्यकर्ता भी थे और ऑल बोडो स्टूडेंट्स यूनियन के अध्यक्ष भी रहे हैं वो। उनका जन्म कहाँ पे हुआ ये देख लेते हैं। असम के कोकराझार जिले में छोटा सा एक गांव है डोमटा, डोमटा के बोरगारी गांव में उनका जन्म हुआ और उनको उनके मरणोपरांत 8 मई 1990 को उनको बोडोफा खिताब दिया गया। कौन सा खिताब? बोडोफा, जो कि बोडो के संरक्षक के लिए दिया जाता है। इसलिए हर साल आठ मई उन्नीस सौ, सॉरी, इसलिए हर साल उनकी पुण्यतिथि को बोडोफा दिवस के रूप में मनाया जाता है। सातवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस तारीख को हिमाचल प्रदेश दिवस मनाया जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप लोग इस पे गौर से फोकस कीजिए। क्वेश्चन ऑप्शन ए 25 जनवरी, ऑप्शन बी 26 अप्रैल, सॉरी 16 अप्रैल, ऑप्शन सी 24 जनवरी या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। आप लोग पास 10 सेकंड का टाइम है और ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप लोग इस पे फोकस करो कि हिमाचल प्रदेश दिवस कब मनाया जाता है और क्यों मनाया जाता है, ये भी कमेंट बॉक्स में लिखो। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए 25 जनवरी को हिमाचल प्रदेश दिवस मनाया जाता है, क्योंकि ये 25 जनवरी इसकी हिमाचल प्रदेश की स्थापना दिवस है और इस बार ये 50वां स्थापना दिवस मनाया गया।
और 15 अप्रैल 1948 को हिमाचल प्रदेश की 30 रियायतों के एकीकरण के बाद हिमाचल प्रदेश अस्तित्व में आया था। कब आया था? 15 अप्रैल 1948 को। और 18 दिसंबर 1970 को हिमाचल प्रदेश अधिनियम संसद द्वारा पारित किया गया और नया हिमाचल प्रदेश वो देश का कौन से नंबर का राज्य था? 18वां राज्य था। और पूर्ण पूर्ण रूप से कब अस्तित्व में आ रही है? 25 जनवरी 1971 को। ये भी देख लेते हैं कि हिमाचल प्रदेश में कौन कौन सी जनजातियां निवास करती हैं। उसमें है कोली, डाली, डागी, डुगरी, दासा, खासक, कनोरा और किरात। ये जनजातियों के नाम है जो कि हिमाचल प्रदेश में प्रागैतिहासिक युग से रहते हुए आ रहे हैं। तो इन जनजातियों के नाम भी इम्पोर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में खबरों में रहे पेलोटन बाइक के संदर्भ में निम्नलिखित में क्या शामिल है? ऑप्शन ए, यह पेलोटन कंपनी द्वारा बनाया गया है। ऑप्शन बी, पच्चीस हजार डॉलर से ऊपर की कीमत पर यह कार्बन स्टील और एल्यूमिनियम से बना है। ऑप्शन सी, यह एक इंटरनेट से जुड़ा स्थिर इंडोर साइकिलिंग कंपनी है, माफ कीजिए बाइक है, जिसमें कैमरे, माइक्रोफोन और टैबलेट लगे हुए हैं। या ऑप्शन डी, उपरोक्त सभी। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी, उपरोक्त सभी। यानी ये पैलेटन कंपनी द्वारा बनाई गई है, ये भी सही है। दूसरा, इसमें पच्चीस हजार डॉलर कीमत पर पच्चीस हजार डॉलर की ये बनी है और ये कार्बन स्टील और एल्यूमिनियम से बना है। ऑप्शन सी, ये एक इंटरनेट से जुड़ा स्थिर इंडोर साइकिलिंग बाइक भी है जिसमें कैमरे, माइक्रोफोन और टेबलेट लगे हुए हैं। ठीक है, ये इसकी विशेषताएं हैं, आप लोग इसको याद रखना। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं कि हाल ही में अखिल भारतीय आयुर्वेद संस्थान द्वारा आयुर्वेद पर आयोजित जन जागरूकता कार्यक्रम का नाम क्या है? आप लोगों के पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए आयु संवाद, ऑप्शन बी कोविड नाइन्टीन रोकथाम अभियान, option C vaccine for India अभियान, या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। दस सेकंड का टाइम है, आप लोग आंसर दीजिए फटाफट।
आप लोग आंसर देके मैच भी कीजिए कि सही है कि गलत है। आप लोग रिस्पॉन्स नहीं करते, आप लोग रिस्पॉन्स भी कीजिए कमेंट बॉक्स में। तो करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए सही है, वायु संवाद नाम है इसका, ठीक। और आयुष मंत्रालय के अंतर्गत अखिल भारतीय आयुर्वेद संस्थान नई दिल्ली द्वारा आयोजित आयुष संवाद अभियान आयुर्वेद और कोविड नाइन्टीन महामारी पर जान जागरूकता फैलाने के सबसे बड़े जन जागरण अभियान कार्यक्रमों में से एक है। किसके बारे में ये जागरूकता फैला रहा है? कोविड नाइन्टीन महामारी के बारे में, ठीक है। ये एक अभियान है जो कि जागरूकता फैलाने का काम कर रहा है और इस अभियान का मुख्य उद्देश्य है आम लोगों को कोविड नाइन्टीन के लिए आयुर्वेद के विषय के बारे में जागरूकता फैलाना है। और इस अभियान की निगरानी राज्य आयु आयुष निदेशकों और एन ए एम टीम के माध्यम से किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन ने निम्नलिखित में से किस मिसाइल का सफल परीक्षण किया है? पीआईबी से लिया गया है ये। और ऑप्शन है हमारे पास Akash NG, option B Aghor missile, option C M I M one zero four Patriot या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। आप लोग बस टेन सेकेंड्स का टाइम है, जल्दी जल्दी आंसर कीजिए, देखते हैं। तो हमारा करेक्ट आंसर है option A Akash NG. Okay, तो रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन यानी डीआरडीओ ने 25 जनवरी 2021 को यानी कल ओडिशा के तट से आकाश एनजी मिसाइल का सफल परीक्षण किया है। और इसका जो मुख्य उद्देश्य है वो भारतीय वायुसेना में ऊंचाई से जो हवाई हमले होते हैं उसमें सहयोग होना करना है और हवाई खतरों को रोकना है। तो स्टूडेंट्स, हम लोग daily current affairs लेकर आ रहे हैं और हम लोग कोशिश करते हैं कि कोई भी क्वेश्चंस छूटे नहीं और current affairs को कवर कर लें। तो आप लोग हमारे चैनल को लाइक करो, सब्सक्राइब करो और शेयर करो ज़्यादा से ज़्यादा, ताकि हम लोग जो डेली अपडेट है और daily current affairs है किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स के लिए, उसके लिए सबकी मदद कर सकें। ठीक है, तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करो। Thank you.